दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों में शेयर करना न भूलें तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं ये कहानी है छोटे से गाव का इस गाव में दस साल से नहीं मनाया गया होली कहते हैं कि होली खुशियों का तिवहार होता है इस मौके पर लोग एक दूसरे को खुशियां बांटते हैं लेकिन भारत में एक ऐसा भी गाव है जहां सौ साल से लोगों ने होली नहीं मनाई है। होली आते ही इस गाव में सन्नाटा पसर जाता है, जैसे कोई मातम छाया हुआ हो। इस गाव का नाम दुरगापुर है, जो जारखंड के बोकारों में पड़ता है। कहा जाता है कि इस गाव में लोग होली पर रंग नहीं खेलते, क्योंकि उनका मानना है कि ऐसा करने से गाव में भयंकर महामारी और आपदा आ सकती है। कहा जाता है कि 9000 की आबादी वाले इस गाउं में लोग अपने मर चुके राजा के आदेशों का अभी भी पालन करते हैं और इस डर से सहमे हुए रहते हैं कि उन्होंने राजा की आग्या नहीं मानी तो उनका भूत गाउं में आकर तबाही मचा देगा इस गाउं में एक कहानी प्रचलित है लोग कहते हैं कि 100 साल पहले दुरगापुर नामक इस गाउं में दुरगाप्रसाद नाम के एक राजा का शासन था उन्हें होली का त्योहार बहत पसंद था लेकिन एक रोज होली के दिन ही राजा के बेटे की मौत हो गई उसके बाद से गांव में जब भी होली का त्योहार मनाया जाता था वहाँ या तो सूखा पड़ जाता था या महामारी फैल जाती है जिसमें सैक्ड़ों लोग मारे जाते थे महामारी से तंग आकर राजा ने समस्त प्रजा को होली का त्योहार न मनाने का आदेश दे दिया लेकिन कुछ सालों के बाद इत्तिफाक से उस राजा की भी मौत होली के दिन ही हो गई उसके बाद से ही यहां होली का त्योहार न मनाने की एक परंपरा बन गई जो अब तक चली रही है उनका मानना है कि अगर राजा के आदेश की अवहेलना की तो उनका भूत आकर गाव में तबाही मचा देगा अगर आप पूरा कहानी सुनना चाहते हैं तो कमेंट करके बताएं